मैं क्या करूंगा इस बिल के तहत? उससे तीन बात पूछूंगा। सुन भाई, तेरे जापा होने वाला है? वो कहेगा नहीं साहब, बच्चा तो डिलीवर हो गया। वो अच्छा तेरे सांप काटा है? बोले नहीं नहीं साहब, सांप नहीं काटा, बच्चा रो रहा है। मैं कहूँगा नहीं एक्सीडेंट हुआ है? वो नहीं हुआ। मैं नहीं भाई, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसको, वो राजस्थान की सरकार इसको इमरजेंसी नहीं मानती, चुपचाप घर चला जा। बहन यहाँ पे आमरण अनशन पे है, पहले सुंदरकांड पाठ कर रही थी, वहां से इनको उठा करके ले, ले गए, अब इन्हें यहाँ आमरण अनशन पे कोई पूछने नहीं आया इंग्लैंड के अंदर। तो वहां पे तीन तीन महीने की, चार चार महीने की वेटिंग है। आप एक डर्मेटोलॉजिस्ट को नहीं दिखा सकते। हम में से कोई भी आदमी एक लाख रुपए कंसल्टेशन नहीं ले रहा है। हजारों ऐसे पैम्पलेट्स बांटे जा रहे हैं, हजारों ऐसे बिलबोर्ड्स लगाए जा रहे हैं, सब अस्पतालों में सब बीमारियों का निःशुल्क इलाज। ये फुग्गा है, ये फूटेगा तो सिर्फ हवा निकलेगी इसके अंदर से।
तो आप तो डॉक्टर तुषार जी, आप हमें बताएं, जो अभी आपने इतनी बड़ी रैली की, इसके अंदर क्या सिर्फ डॉक्टर ही शामिल थे या और भी डॉक्टर शामिल, कौन-कौन से डिपार्टमेंट के डॉक्टर शामिल थे?
सारे सभी डॉक्टर, साठ से सत्तर परसेंट तो डॉक्टर्स ही थे, उनके स्टाफ भी थे, नर्सिंग स्टाफ भी थे। कुल मिला के जिस जिसको ये बात समझती आ रही है कि इस बिल से उसके हित खतरे में है, वो सब जुड़ रहे हैं। अभी अनफॉर्चुनेटली आयुर्वेद वालों ने, सिद्धा वालों ने, नेचुरोपैथी वालों ने, योगा वालों ने पढ़ा ही नहीं है इसको, तो उनको कम अंदाज़ा है। बाकी सच्चाई सिर्फ इतनी सी है कि सरकार ने बिल ला के सिर पे, मैं आपको एक सिंपल एनालॉजी से समझा देता हूँ। सिंपल मान लीजिए सरकार कल को ये कहती है कि हम हवाई सर्विसेज फ्री करना चाहते हैं, आपको हवाई जहाज, हवाई सर्विसेज फ्री मिलेंगी। ठीक है साहब, बहुत अच्छी बात है। अब सरकार जिस आदमी का हवाई जहाज है उसके पास पहुँच के कहती है सुनो तुम पायलट हो, तुम्हारी जिम्मेदारी है हवाई जहाज कभी भी कोई आदमी आए उसे उड़ा के लेके जाना है। वो ये कहेगा भाई साहब मेरे इसमें तेल कौन डलाएगा?
लेकिन हवाई एक मिनट, एक मिनट, मैं ये, मैं ये
बोले नहीं तेल ना आप खुद डलाओ, हम आपको सात रुपए लीटर के हिसाब से भरण पोषण कर देंगे, और जब भी कोई भी आ जाए आप हवाई जहाज उड़ाना। तो ये पॉसिबल है क्या? और ये बात कब कह रहा हूँ, जब मैं डॉक्टर के सिर पे, इसी तरह पायलट के सिर पे पिस्तौल तान के कह रहा हूँ हवाई जहाज उड़ा दे, उड़ने वाला नहीं है, उड़ेगा ही नहीं।
नहीं, हवाई जहाज जैसे आप अभी के और पहले के कंपैरेटिव देखेंगे कि तो जो पहले हवाई जहाज में अगर यात्रा करते थे बीस, पच्चीस, तीस हज़ार रुपए की मिनिमम जो टिकट होती थी, और आज का जो रेट है उसमें बहुत फ़र्क है। तो उस हिसाब से आपको क्या लगता है कि सरकारी हॉस्पिटल्स के जो हैं प्राइस और गवर्नमेंट हॉस्पिटल के प्राइस में इतना डिफरेंस है उसका?
आपके सवाल में ही उत्तर छुपा हुआ है। जितना कैपिटलिस्ट सोसाइटी के अंदर एक सिंपल नियम होता है कि आप जितना कंपटीशन को बढ़ावा देते हैं, जितना इकोनॉमिकल फ्लो को बढ़ाते हैं, उतना अपने आप मार्केट फोर्सेस रेट को डिसाइड करती हैं। इस वजह से आज एक ऑर्डिनरी इतनी हवाई एयरलाइंस आ गई तो चार पाँच हज़ार अफोर्डेबल किराए में जाती हैं। वही मैं हम आपको समझा रहे हैं कि चूंकि प्राइवेट सेक्टर है, इसी वजह से आज की तारीख में quality health care at an affordable rate available है, राजस्थान की जनता को अवेलेबल है। आप लोगों को पता ही नहीं है। आप अमेरिका जाके देखो, आपको तीन तीन महीने वेट करना पड़ेगा, एमआरआई सीटी स्कैन नहीं होंगे आपके इलेक्टिव वाले। कनाडा में प्राइवेट हेल्थ केयर बैन है, वहां के लोग क्या करते हैं आपको ये बात पता है? कनाडा के अंदर जब किसी व्यक्ति को इलाज कराना होता है और इमरजेंसी पड़ती है, चूंकि वहां पे प्राइवेट हेल्थ केयर बैन है, तो उन लोगों को हवाई जहाज में उठा करके केमन आइलैंड्स में लाया जाता है, केमन आइलैंड्स में उनको ऑपरेट कराया जाता है, फिर उनको वापस लेके जाया जाता है, जिसका भरण पोषण उनको उनकी इंश्योरेंस कंपनी कर देती है। तो आपको खबर ही नहीं है, आप अगर एनएचएस के अंदर जाएंगे इंग्लैंड के अंदर, तो वहां पे तीन तीन महीने की, चार चार महीने की वेटिंग है। आप एक डर्मेटोलॉजिस्ट को नहीं दिखा सकते। आज राजस्थान के अंदर आप आराम से किसी भी स्पेशलिस्ट को, न्यूरोसर्जन हो, न्यूरोलॉजिस्ट हो, कार्डियोलॉजिस्ट हो, क्या फीस तीन सौ, चार सौ, पांच सौ रुपए देकर के आप दिखा लेते हैं। आपको डिलीवर्ड है health care at a low cost, easy, affordable, accessible, तीनों चीजें हो रही हैं। क्यों हो रही हैं? क्योंकि कैपिटलिस्ट सोसाइटी के अंदर already because of market forces rates अपने आप से स्थिर हो रखे हैं। ऐसा कोई भी नहीं कर रहा। हम में से कोई भी आदमी एक लाख रुपए कंसल्टेशन नहीं ले रहा है, पहली बात यह। तो ये जो कहानी एक मैंने आपको बताया ना कि वो नैतिक बोझ जो हमारे सिर के ऊपर डाला जा रहा है और एक कहानी सुनाई जा रही है, डॉक्टर पैसा लेना चाह रहे हैं, डॉक्टर पैसा लेना चाह रहे हैं, पैसे का झगड़ा है ही नहीं, पैसे का झगड़ा ही नहीं है सारा। ये झगड़ा दूसरा है। आपने अननेसेसरी लिटिगेशन क्रिएट किया है, आपने मिस इन्फॉर्मेशन, लगातार अखबार में विज्ञापन आ रहे हैं। क्या विज्ञापन आ रहे हैं कि हम भ्रमित ना हो। सच्चाई क्या है? सच्चाई ये है कि जनता को भ्रमित किया जा रहा है। हजारों ऐसे पैम्पलेट्स बांटे जा रहे हैं, हजारों ऐसे बिलबोर्ड्स लगाए जा रहे हैं, सब अस्पतालों में सब बीमारियों का निःशुल्क इलाज। अगर इतना ही जरूर, ये तो सब जान रहे हैं पॉलिटिकल पार्टी, क्योंकि उनका गेन है इसके अंदर, पॉलिटिकल पार्टी का गेन है, इसलिए उनको इलेक्शन जीतना है।
तो वो कर कौन रहा है ऐसा?
ये टोटल एक इलेक्शन का लॉलीपॉप है। मैं आपको पहले कह चुका हूं, ये फुग्गा है, ये फूटेगा तो सिर्फ हवा निकलेगी इसके अंदर से, कुछ है ही नहीं इसके अंदर। और सबसे ज्यादा चीटेड कौन फील करेगा? वो आम जनता चीटेड फील करेगी, क्योंकि उनको जो बताया गया ऐसा कुछ इसमें है ही नहीं। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अगर आम जनता के आपने एक्सपेक्टेशंस को खड़ा कर दिया तो वो आम जनता तो मेरे घर आ जाएगी साहब, और वो कहेगी इलाज करिए आप। अब मैं आपको एक बहुत साधारण सवाल पूछता हूं, मैं पीडियाट्रिशियन हूं, क्राइंग इन्फेंट, रात को रोता हुआ बच्चा परिवार के लिए इमरजेंसी होता है, रात को तीन बजे फोन करते हैं, बच्चा रोए जा रहा, चुप नहीं हो रहा। मैं क्या करूंगा इस बिल के तहत? उससे तीन बात पूछूंगा, सुन भाई तेरे जापा होने वाला है, वो कहेगा नहीं साहब बच्चा तो डिलीवर हो गया। वो अच्छा तेरे सांप काटा है, बोले नहीं नहीं साहब सांप नहीं काटा, बच्चा रो रहा है। मैं कहूंगा नहीं एक्सीडेंट हुआ है, वो नहीं हुआ। मैं नहीं भाई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसको, वो राजस्थान की सरकार इसको इमरजेंसी नहीं मानती, चुपचाप घर चला जा। What nonsense are we talking? ये बिल इलॉजिकल है, अनवारंटेड है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और इमीडिएटली विड्रॉ होना चाहिए अगर सरकार बची हुई फजीहत कम कराना चाहती है तो।
तो आप डॉक्टरों का दल अपने प्रदेश अध्यक्ष डोटासरा जी के पास भी गया, तो उनसे क्या ऐसी वार्ता हुई इस बिल को लेकर?
साहब अभी सच्चाई इतनी सी है कि हमें एक डेस्क से दूसरी डेस्क पे भेजा जा रहा है और हम यही बात जनता को बता रहे हैं, सब लोगों को बता रहे हैं कि कोई इसीलिए क्यों शुरू से हमारी डिमांड रही है कि हम मुख्यमंत्री से बात करेंगे। हम उस व्यक्ति से जो व्यक्ति कह सके कि the buck stops here, जो व्यक्ति कह सके कि यहाँ पे फाइनल फैसला हो जाएगा। अब हमें यहाँ से वहाँ भेजा जा रहा है, वहाँ से यहाँ भेजा जा रहा है, समय खराब हो रहा है। हमारी बहन यहाँ पे आमरण अनशन पे है, ये बात किसी को दिखाई नहीं दे रही।
आप देख रहे हैं हमारे पीछे मैम बैठी हैं जो आमरण अनशन पे हैं।
आप संवेदनशील कह रहे हैं अपने आप को।
आप कह रहे हैं संवेदनशील सरकार है, कहाँ है संवेदना, बताइए कहाँ संवेदना है? पहले सुंदरकांड पाठ कर रही थी, वहां से इनको उठा करके ले, ले गए, अब इन्हें यहाँ आमरण अनशन पे कोई पूछने नहीं आया। और आप कहते हैं तीन दिन, मैं अभी किसी नेशनल डिबेट पे था, वो कहते हैं तीन दिन पहले मुद्दा खड़ा हुआ है। मैंने कहा आप आंख पे पट्टी बांध के सो रहे, पंद्रह दिन से, पंद्रह दिन से डॉक्टर सड़कों पे है। और उसके पहले भी जब दो दौर की वार्ता हुई थी बीच में, तब भी ऑलरेडी हम लोगों ने अपने बात बता दी थी कि हम इसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे। और अब सबसे बड़ी बात जो किसी को भी नहीं पता है और धीरे धीरे पता चल रही है, वो ये कि पूरे हिंदुस्तान के डॉक्टर देर सबेर इसकी जद में आएंगे। अगर वो नहीं जागे तो उनको भी जाग जाना चाहिए, क्योंकि ऑफिशियली ऑन
पूरे हिंदुस्तान के doctors क्या है, सरकारी doctors या प्राइवेट doctors हिंदुस्तान के doctors?
ऐसा है साहब, हमारे माननीय हेल्थ मिनिस्टर जी ने बात कही है कि जहां जहां हमारी सरकार होगी वहां हम आरटीएच को लाएंगे। ये अलग बात है कि आरटीएच कर्नाटका में पहले लाया गया और वहां डॉक्टर के विरोध की वजह से फेल हो गया, लेकिन एक पूरा धड़ा है वो जो इसको किसी भी तरह से एस्टेब्लिश करना चाहता है, जो कि बिल्कुल अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और ये सोसाइटी के अंदर रिफ्ट क्रिएट करेगा। ये वापस से बहुत बड़ी इसके पीछे एक तरह की वामपंथी साजिश है जो समाज में दरार पैदा करना चाहती है। हम इससे आगाह कर रहे हैं लोगों को।
आपकी विरोध है, आपका विरोध है, सरकार कह रही है कि इस बिल को हम वापस नहीं लेंगे, तो मरीज कहाँ जाए? इस मरीज परेशान हो रहा है। जैसे हमने अभी दो दिन पहले भी कवरेज किया किसी हॉस्पिटल में, वहाँ पे उसने अपने पिताजी ने अपनी बच्ची को खो दिया, तो उस पिता पे क्या गुजरी होगी।
ऐसा है साहब, एक कहावत है कि जब जंगल में आग लगती है तो उन दरख्तों का हिसाब तो हो ही जाता है जो जल गए, उनका भी हो जाता है जो कभी उगे ही नहीं थे। ऐसे समय पे कई बार फेक नैरेटिव के अंदर हर डेथ इस टाइम doctors की हड़ताल को एट्रीब्यूट कर दी जाएगी, पहली बात, क्योंकि ये नैरेटिव का हिस्सा है कि डॉक्टर विलेन है। जी हाँ, मैं मानता हूं सच है कि कुछ लोगों को इलाज मिलने में देरी हो रही होगी, उसके बावजूद आपको अश्योर कर सकता हूं कि जितने doctors यहां बैठे हैं हमारे साथ पूरे rajasthan में, वो सब लोग किसी ना किसी प्रकार से अपने मरीज की मदद कर रहे हैं। अगर वो इलेक्टिव चीज़ है तो उसको दवाई बता रहे हैं या उसको गाइड कर रहे हैं कि तू फलाने सरकारी हॉस्पिटल में जहां इलाज हो रहा है वहां चला जा। मैं यही तो आपको समझा रहा हूं, इस बात को सरकार कब आंख खोल के देखेगी कि गवर्नमेंट सिस्टम इनएडिक्वेट है। पंद्रह परसेंट बीस परसेंट से ऊपर सरकारी सिस्टम नहीं काम कर रहा rajasthan में। rajasthan का पचहत्तर से अस्सी प्रतिशत प्राइवेट हेल्थ केयर का हिस्सा है जो अच्छी सुविधाएं किफायती दरों पे ऑलरेडी पहुंचा रहे हैं।
लेकिन सीएम साहब तो कह रहे हैं ये एक्ट एकदम सही है, doctors अपनी हड़ताल खत्म करें।
किसी ने उस एक्ट को पढ़ा ही नहीं है, किसी ने पढ़ा ही नहीं है। अगर वो पढ़ लें उसको तो समझ जाएंगे। मुझे इतनी सी बात समझ में नहीं आ रही कि ये पूरा देश देख रहा है, एक एवरेज डॉक्टर, एक एमबीबीएस डॉक्टर कम से कम उन्नीस सब्जेक्ट में ग्रेजुएट होता है, क्योंकि उनमें पोस्ट ग्रेजुएशन परस्यू कर सकता है, बीसवां उसका पोस्ट ग्रेजुएशन का। जो आदमी बीस सब्जेक्ट का ग्रेजुएट है वो सड़क पे आकर के खड़ा हुआ है और आप लोगों को उसकी समझ पे संदेह है।
और आप उसकी बात सही मान रहे हैं जिन्होंने इसको पढ़ा भी नहीं है एक्ट को, आप उन लोगों की बातों को मान रहे हैं।
जैसे आप कह रहे हैं कि अब धीरे धीरे doctors अगर ये हड़ताल ऐसे ही चलती रही, doctors के हॉस्पिटल्स बंद हो जाएंगे, तो आपको क्या लगता है, जैसे अभी बीच में doctors ने पानी पूरी बेची और नींबू पानी बेचा, तो फिर आपको क्या लगता है कि आपको अगला स्टेप क्या करना चाहिए? बिजनेस हॉस्पिटल्स बंद कर देने चाहिए, अगला क्या करना?
ऐसा ऐसा अब अगला स्टेप एक ही है, हमारा रोल बैक की डिमांड है। अगर ये सरकार नहीं पूरी पूरी करती है कुछ समय के अंदर, तो हम लोग डेफिनेटली सभी लोग इसमें ऑल्टरनेटिव प्लेस, ऑल्टरनेटिव रिलोकेशन ढूंढ लेंगे आउट ऑफ this state. और ये जो स्थितियां आज इस स्टेट में बनी हुई हैं ये परमानेंट हो जाएंगी। इसलिए जनता से मेरी सिर्फ एक ही निवेदन है कि वो अपने जनप्रतिनिधि को ये बात बताए कि आपने चलती हुई, आपने एक दूध के अंदर नींबू निचोड़ दिया है।
लेकिन जनता तो ये कह रही है कि सीएम साहब चिरंजीवी योजना लाए, आठ सौ रुपये साल के देने पड़ते हैं हमें, और कुछ भी अगर प्राइवेट हॉस्पिटल सरकार में कहीं दिखाते हैं तो हम लोगों को तो सिर्फ आठ सौ रुपये में ही काम हो जाता है, वरना अगर लाखों रुपए लगते हैं वो बच जा रहे हैं हमारे।
एक काम करें पुनीत जी, जिम्मेदारी के साथ में कम से कम आठ या दस अस्पतालों में ये सर्वे भी आप करके देख लीजिएगा। चिरंजीवी कई जगह ड्रास्टिक फेलियर है और उसके सफरिंग एंड पे doctors हैं, क्योंकि पैकेजेस की प्राइसेस डिसाइडेड नहीं है, पैकेजेस वेरी करते हैं डिफरेंट हॉस्पिटल्स के अंदर, उनको कोई सिस्टम ही नहीं है, उनका कोई मैच मिसमैच है टोटल उसके अंदर, और पेमेंट्स के अंदर डिले है और महीनों तक नहीं आते हैं। चिरंजीवी के इतने फ्लॉज हैं, जैसे एक जमाने में मन, मनरेगा के फ्लॉज बताए जाते थे, उससे कहीं ज़्यादा फ्लॉज इसके अंदर है। तो ये अच्छी योजना नहीं है ये जो लाई गई है इमरजेंसी के नाम पर। हेल्थ की बात कर रहे हैं, एक बात को बेसिक सर मैं यही बात समझा रहा हूं, क्यों नहीं लोग समझ रहे। हेल्थ शब्द अंग्रेजी में डिफाइन होता है स्वास्थ्य। स्वास्थ्य की कोई भी जिम्मेदारी डॉक्टर की नहीं है। अच्छा खाना खाइए, घूमिए, ध्यान करिए, प्रभु भजन करिए, हरी घास पे चलिए, पौष्टिक आहार लीजिए, अच्छी संग करिए, बुरी आदतें मत पालिए, तंबाकू मत खाइए, ये स्वास्थ्य का जड़ है। मैं अश्योर नहीं कर सकता आपको स्वास्थ्य, इसको सुन लीजिए। मेरी नौकरी नहीं है कि मैं आपका स्वास्थ्य ठीक करूं। जी हाँ, मेरी जिम्मेदारी as a doctor, as a professional, committed professional है, आप बीमार हो तो मैं आपका इलाज करूं, उसके लिए मैं कटिबद्ध हूं, उसके लिए मैं कटिबद्ध हूं और हम में से हर एक जना कटिबद्ध है। यही मैं समझाना चाह रहा हूं कि ये पूरा right to health bill जिसको आप कह रहे हैं, it's a big farce, it's ये, ये बिल्कुल खोखला है, इसके अंदर कुछ है ही नहीं।
तो फिर आपकी जो पूरे doctors की टीम है तो वो सीएम साहब से जाकर क्यों नहीं मिल रही इसको लेकर?
आप संवेदनशीलता देख चुके हैं, मैंने आपको बता दिया, हमारी बहन आमरण अनशन पे है, कोई सुनने ही नहीं आ रहा है। कल जाकर के हमें एक बार समय दिया गया था, उसमें भी शायद डायरेक्ट मीटिंग नहीं हुई है। हमने पहले भी कहा, फिर से कह रहे हैं, हम doctors हैं, रात के तीन बजे मरीज के फ़ोन पे जाग जाते हैं। सीएम साहब रात के तीन बजे भी बुलाएंगे तो हम ये नहीं कहेंगे हम सो रहे हैं, सब आ जाएंगे जितने हैं, हम मना कर ही नहीं रहे, वार्ता के लिए हम नहीं मना कर रहे, लेकिन हमारी बात को सुनने को राजी नहीं है। हमें एक पिंग पोंग बॉल की तरह एक डेस्क से दूसरी डेस्क की तरफ भेजा जा रहा है।
तो आपको लगता है कि ये सरकार की ही जिम गलती है, ये आप लोगों की गलती नहीं है?
सर, बिना प्री प्लानिंग के, बिना कंप्लीट इंफॉर्मेशन के, बिना पूरी बात को समझे, हड़बड़ी में 40-45 पेज का एक पुलिंदा आप ले आए, उसको आपने राइट टू हेल्थ बिल दे दिया, जिसके अंदर एक्चुअल में right under emergency condition, right to treatment under emergency condition है। आप जानते हैं अमेरिका में एक बिल है, इसका नाम है इम्टाला, कितना बड़ा है उसका पोथा है, इतना बड़ा है, इसे पढ़ने में आपको तीन महीने लग जाएंगे। आप इमरजेंसी डिफाइन करने बैठ गए, हैरिसन के अंदर पढ़, साथ में अटैच कर देंगे ना उस बिल के, तो भी इमरजेंसी डिफाइन नहीं होगी। इमरजेंसी सिर्फ और सिर्फ मरीज डिफाइन करता है या डॉक्टर अपने विवेक, अपनी नॉलेज और अपने अनुभव से डिफाइन करता है। आप उस बीच में आकर के सरकार कहती है इमरजेंसी है, आप पूरे सिस्टम को क्रश, केओस और कोलैप्स की तरफ ले जा रहे हैं, खत्म कर रहे हैं आप सिस्टम को बस, और कुछ नहीं कर रहे हैं।
तो आगे की आप लोग क्या रणनीति अपनाना चाहते हैं कि रोज़ जैसे आप लोग धरना देने हैं, जैसे मसाल भी कर रहे हैं, कैंडल मार्च भी कर रहे हैं, तो आगे की क्या रणनीति, क्या ऐसे ही चलता रहेगा ये और मरीज परेशान होते रहेंगे?
ऐसा ऐसा आप लोग कह रहे थे कि सरकार के कान पे जू नहीं रेंग रही, और सच्चाई ये है कि सरकार के कान पे हाथ ही रेंग चुका है। जयपुर की सड़कों पे लोगों ने देख लिया है। अब हमारी रणनीति सिर्फ इतनी सी है कि हम अपनी बात हर तरह से, हर तरीके से पहुंचा रहे हैं ताकि कोई सुने, कोई ऐसा व्यक्ति हो, कोई ऐसा विवेकवान प्रज्ञावान व्यक्ति हो जो ये बात समझे कि ये पूरे राजस्थान के पढ़े लिखे लोग अगर सड़क पे आ गए हैं तो शायद इन्होंने इस बात को सही पढ़ा है, इनके ऑब्जेक्शंस को सुना जाए और इस काले कानून को यहाँ से हटाया जाए। नहीं हटाएंगे तो इस बात को समझिए कि एंड सफरिंग हमारी तो होगी, हम तो रीशिफ्ट हो जाएंगे, हम तो यहाँ से रिलोकेट हो जाएंगे, एंड पॉइंट पे सफरिंग पीपल ऑफ राजस्थान की ही होगी। People of Rajasthan will suffer because of this.
नहीं, पीपल राजस्थान के पीपल सफ़र कर रही है, लेकिन आप ये भी बताएं कि जैसे जो अमाउंट का डिफरेंस है उसको आप लोग क्या बैठ के कोई कमेटी के मतलब जो हम लोग अमाउंट ले रहे हैं उसको थोड़ा कम भी करें कि जनता जैसे।
सर, कौन से अमाउंट की बात कर रहे हैं? मैं यही तो आपको बात बताना चाह रहा हूं। एक बात चला रखी है सब तरफ राजनीतिक कार्यकर्ताओं ने, डॉक्टर पैसे का भूखा है, विधानसभा में आपने बोल दिया कसाई है, ये बेकार की बात है। पैसे की बात कर ही नहीं रहे हम ना, इस बिल में कहीं किसी अमाउंट का बात हुई है, अमाउंट की बात हो ही नहीं रही, लेजिस्लेटिव टेररिज्म की बात हो रही है। Legislative terrorism over intellectual class of the society should stop with immediate effect because the sabotage has been well organized और ये पूरा खुल के सामने आ चुका है, एक्सपोज हो चुका है, एजेंडा एक्सपोज हो चुका है। इसलिए अब इसको तुरंत प्रभाव से सरकार वापस ले ले, इसके सिवा और कोई रास्ता इसमें है नहीं।
धन्यवाद।